तोचा था पूरा जन्जागरान और उसका उसको कैसे करना है उसको किया जाए उसको किया जाए काब अभी यूपी को चनाव जग जाना चाहिए क्योंकि मुझे लगता है आदेत नाथ जी से वेतर कोई यक्ति मिल नहीं सकता है तो और उसमें द्रन निश्यवी है वेतरी में यदि उसको बात समझ में आ गई तो अपन लोगों को इस मुहिम में बहुत मदद मिल सकती है क्योंकि फिर वो उसे अपनी मुहिम बना लेंगे और यही अपनी सफलता भी होगी इसा मुझे लगता है और अपन अपना जारी रखे इंडिविजुल से तो वो नहीं है जो भी होता है अपन को जो हना उसमें लेकिन मुझे लगता है कि अपन को अभी चुनाओ तक जो ना सेवल डिश्टल प्लेट पर ही अक्टिव रहना चाहिए अपोथेटिक कोश्चन मैं पूछ रहा हूँ आप से उसका अंसर कर दीजिए अगर योगी आधितनाथ ने आपका साथ नहीं दिया तो क्या करोगे यह तो हमारा संगर्स है हम जारी रखेंगे फिर आप दूसरे के कंडे पर रखे बंदों क्यों चलाना चाहते हैं नहीं चलाना चाहते हैं मुझे लग रहा है किस समय जो है अपन जो है जो सुन जो अपना संबाद है उसे हम जारी रखें सर, सर, मेरी बात का जवाब दीजे, सर, पीजीपी मैतली शरण गुप्ता सहाब, तो भी अगर योगी आदितनात जैसों का साथ चाह के कोई अधियान चलाना है, तो पुर इसमें डीजीपी सहाब की क्या वेक्ते तो और करते तो होगा, इसका जवाब दीजे? नहीं, मैं आपकी बात से सहमत हूँ, मैं तो सिंप्रल इतना कह रहा हूँ, कि उससे आपको मदद मिल जाएगी, अगर आप यह अन्ना आजारे की तरह, आरेसिस का कंदा मजबूत करके समात सेवक बनना चाहते हो, तो आपको यह जाहते हो, आपको देखो ऐसा है, पानी का पर बहाँ है, यह ज़ि उसे डलानों अंकूल बातरोन मिल जाए, तो वो जल्दी से अपने आतरा पूरी कर लेगा, अजर बाई वो जब तक सहलाओं नहीं मनेगा, तब तक उसे ठमा रहना पड़ेगा, यह बात आप मन रहे हैं के नहीं मन रहे हैं? नहीं, मैं नहीं मानता यह ने आपको सेला जब तक आप सेलाओं में कनवर्ट नहीं होंगे जब तक आप लोगों की वो जो अपने बात कर रहे हैं सकारात में संबाद और उसके मादमों से लोगों को जोड के देखिए एक चीज़ आप एमान के चलिए कि 90% लोग जो आपकी जो राजनतिक सिस्टम है ज लाने देंगे योगी आधितनाइट लाने देंगे नहीं आप बात थी करें, आपकी बात में दम हैं, मैं आपकी बात से सहमत हूँ, मैंने तो उसे भावनाओं का इजहार किया था, लेकिन मैं आपकी बात से पूरते सहमत हूँ मुझे लगता है राय ठाकरे जो ऐसे उट रहे, तो क्या मुझे राय ठाकरे से सहमत हूँ, आपकी आपका पॉइंट इस वेल टेकन, हमें अपना इंडिपनेंट संगर्ज जारी रखना चाहिए, क्योंकि बेवस्ता परवर्वर्वर्व का जो, बेवस्ता परवर्वर्व की दी, कि जिसके दम पर जो है, अदितना तो बच्चा है, मोदी जी उनके आगे नत्मस तक हो सकते हैं, मुझे मैं अपनी बात बता रहा हूं, जैसे आप अपनी बात बता रहा हूं, ये आपकी सहमत नहीं हूँ, मैं आपकी इस आपजल्वेशन से, क्योंकि सत्त के सामने तो सत्त के सामने तो यह सुरु भी सहमत होता है, जी, वही कहता है, तो अगर आपका यहां तक विचार है, तो आप से बहुत विनर्मता पूर्वक मैं हाथ जोड़ के विंती करता हूँ, कि मेरी शुब कामना है, आपके यहां में चलने हो कामना है, और अगर आप सक्चे दिल से एक राष्ट भक्त होने के नाते, एक भारतिये होने के नाते, गलत को गलत और सही को सही कह कर, अपनी बची हुई जिन्दगी में समाज को कुछ देना चाहते हैं, तो मैं आपके साथ हर तरह से हूँ, मैं मुझे आप जैसे हर व्यत्ती का स्खयोग चाहिए, नमबर वान, नमबर टू, मैं तो कहने तक ही सीमित नहीं हूँ, मैं तो कह रहा हूँ, संस्तागत परवर्बत पर हमें लाना होगा, अगर आप शार्टर में, या आप किसी और विचार से, ये सोचते हो, कि हमें कि मैं ज़र कह रहा हूँ, किराइम फिरी भी योगी नहीं करेगा, किराइम, मैं कह रहा हूँ, जो दर्द आपका है, जो सोच आपकी है, समझेए, वो दर्द और सोच जो है, लाको करोडों में किसी आदमी को मिलती है, अगर इमानदार हैं तो, यह तो सभी कहते हैं, हम दे मैं तो एक अपना मार्ग दर्शक्त पोज रहा हूँ, मेरा कोई उस्ताद नहीं है, हलो, मेरा कोई उस्ताद नहीं है, मैं किसी आदमी को मानता हूँ, मैं 200 परसंट आपके साथ हूँ, तो सवाल यह उठता है, यह हमें आपके बारे में बहुत से लोगों ने कहा, मैंने कि बावजूद हमने आपको आज फिर फोन किया, हमने इसलिए किया, कि हमें लगता है, कि आप ऐसे आत्री हैं, कि कुछ देश और समाज और दुनिया के लिए इमानदारी से करना चाहते हैं, राजनीतिक दलों की भावनाओं से उपर उठकर, अब अगर उस कतोटी पे आप मे आल यह उड़ता है, क्योंकि मैं ने तो 600 कैबनेट मंत्री, 2500 मुक्पंत्रियों के वन टू वन इंटर्व्यू किये हैं, हमें किसी को गुरु बनाना होता हूं, उन में से किसी को बना लेते, शरत्मवार को बना लेते, अरिश रावाद को बना लेते, जीला दित्वित को बन बना लेते, अटल वियारी जी को बना लेते, एडवानी जी को बना लेते, सुझमा जी को बना लेते, मदल्लाल कुराना को बना लेते, सुंदर सिंग बंडारी को बना लेते, रोमेश शर्मा को बना लेते, आनंदी बेन पटेल को बना लेते, किसमें नाम बताऊंगे। अबु आजिम को अपना उस्ताद बना लेते जो और वो पती है समाजवादी का नेता है पॉम्बे का उसके बंगले में जाके रहते हैं हमें इस चीजों की महों माया नहीं हैं आपकी इंफॉर्मेशन के लिए चतितर के मुख मंतरी बुबेज बगेल कि पिदाजी के साथ उनके बंगले में दो मेने दस दिन रहा हूं कितने दिन? दो मेने दस दिन स्मुक मंतरी के बंगले में नशे? और सारी शान चौकत और चीजे तरीके देखे हैं लेकिन हम ठूकते हैं ऐसी चीदों के मैं तो अफ़जर्व करने के दिये जो रहा हूं सब जगा ना कि ये दुनिया जा किदर रही है आपकी बात में दर है और मैं प्रूता शहलत भी हूँ सर जब मैं महा बैठता था सक्ती घड़ में मुख मंतरी के घर में तो रोज 500 लोग आते थे मिलने बाबुजी से और चरण चूते थे मेवे बादाम और बिस्केट और क्या क्या लाते थे तोफे कितने लोग 500 लोग रोज और दो मेने 10 को मल्टिपिलाई करती ये 500 से कितने लोग आए और एक सेक मंतरी कैबनेट मंतरी क्योंकि बाप मुख मंतरी है एक सेक कैबनेट मंतरी एक सेक कांग्रेद और बीजेपी के भी नेता प्रज मोहन जैसे नेता जोग ये जेपी के मंतरी थे महाँ ठीक ये आपके अधीज जोगी का बेटा आपके इतने भी सांसाथ हैं बीजे हमने सबको one-to-one बैट के देखा है और सबसे discussion किया है और मैंने बाबु जी के सामने ही सबको point out कर दिया कि यह बकवास है यह गलत है तो भाबू जी से उनके चम्चे लोगों ने कहा कि इस आखने को आप इतना मुझाए वे हो ये सब के सामने आपकी बात कार देंटा है भाबू जी जो है छी आत्वी साल के हैं ये आपकी बात कार देंटा है ये तो बेज़ती कर रहा है उन्होंने क्या जवाब दिया था पता है, कहने लगे कि ये बुद्धी का इस्तेमाल करता है, तुम लोगों की तरह ये चापलू चाटूकार नहीं है, और ये यहां मेरी रोटी खाने के लिए नहीं सुन लिए, उन बुदर्गवार की बात देखिए, उन्होंने का ये यहां मेरी रोटी खाने के लिए नहीं रुका है, इसको मैंने रोका है, इसको मेरी जरूरत नहीं है, इसको मेरी जरूरत नहीं है, मुझे इसकी जरूरत है, कितनी बड़ी बात है, इसी मुकमंतरी कब आप ये बात कहे जिस आत्मी के लिए, और वो आत्मी फिर आज हम उनके साथ नहीं है तब फिजिकली नहीं है भावनात्मा कूफ से तो है ठीक अब उस आदमी को मुखमंत्री का बाप के अलावा वो यूही अरपती है उसकी इतनी जमीने हैं बुड़े की पुछ नहीं समझते हैं आप उनके किस से मालू होंगे गुपेश बगेल तक ने उनको जेल मारी बेटे की बात भी काट रहा है मुखमंत्री ने कहा कि तुम सिराज साहिल से नहीं मिलोगे उसके बहुजूर जब वो दिल्ली के लिए फिलाइट पकड़ते हैं तो महां से मेरे पास फोन आता है बेटा 36 गर सदन पहुच रहा हूं आ जाना इसको क्या कहोगे आप बता वो आपकी कदर कर रहे हैं और वो आपको समझ रहे हैं कि आप वो हीरा हैं जिसकी जरूरत उने हैं आपको जरूरत नहीं ठीक मैं सुन लिजे और अगर मैं पैसे का दौलत का एश्वर्य का लाल्ची होता है या हूं तो आज हम चाहें तो भूपेज बगेल से नहीं मतलब है उन बुदर्ग वार के पास बाबु जी के पास ही कम से कम जो है सो करोड़ी लैंड है तो जमीदार है चो सा टुकड़ा कह देंगे छस्तील गल राज में इसको मेरे नाम से काट दो यहां मैं बिल्डिंग बना रहा हूं और अपना मीडिया गुरूप चलाओंगा तो जो दो मैने दस दिन आपके भाई ने कैबनेट मंत्रियों मंत्रियों बड़े-बड़े करोड़बती इंडस्रिस लोग जो आते थे पैर छूते वे कि यह काम करा हो उनको जलील किया लटिया आया हनक दिकाई और कई बार बाबु जी की बात भी काट दी तरीके से और रात में दो बजे जिस दिन उनको मैं ज़् बढ़े में रहते थे दो बजे रात में उठाते थे और कहते थे कि अरेट कुछ दिस्ट्रब तो नहीं किया पेटा आओ बैठते हैं और आपने खामसामा से कहते थे बढ़िया स्ट्रओं कॉफी बना और दो बजे से लेके सुभेरे छे खे रजे तकれた हो अग्वार्ता होत तुमने ये भी सही कहा था, तुमने वो भी सही कहा था, फिर जो उनके चम्चे थे खास, चार लोग, उनका नाम लेते थे, ये साहू जो है, तुमसे बहुत जलता है, ये विवेग जो है, बहुत खुंदक खाता है, वो फनाना ये करता है, वो कहता है, साहिल ये साहिल मुसल् पड़ियंत्र भी जानता हूं कि अच्छे आदनी को लोग टिकने नहीं देते हैं क्योंकि उनके हित नहीं सद्रे होते हैं उसके रहते हुए हमारी आलोचना कर रहे हो तो भी सही है आज के बाद मैं आपको नहीं दे सकता नहीं आपकी बात बहुत अच्छी है बलकि मैं यह भी कहूंगा कि चुकि बैकर निजन हरकुछ रिकॉर्ड करता है तो यह आपकी अभी जो बात हुई है बहुत अच्छी बात है तो आपको इसमें कोई आपती तो नहीं है तो अपने बारे में बताया वो भी आपने बहुत अच्छा बनाया बताया है तो यह एक जनता के लिए एक बहुत अच्छी बातालाब हो सकती है मुझे लगता है मैंने इतनी बड़ी बात आपको कही और मैंने कोई आपती जनब शब्दों का इस्तेवाल नहीं किया यही कहा वो बाबुजी इतना मानते थे और आज और यह भूपेज बागेल ने कहा है फिर कह रहा हूं मैं और सुनिए भूपेज बागेल मुखमंत्री हैं उसके उनके पिता शिरी जिनोंने उनको पैदा किया दो मैने दस दिन अपने घर में इज़्द से रखे हैं उस आदमी से वो दो मिनट मिलने की भी फुरसत नहीं निकाल पाए और बाबुजी हमें ले के भी गए दस बार दसों बार उन्होंने बहाना बना दिया कुरोना का कि कई बार बाबुजी नाराज भी हुए आई समझ में तो जब एक राज का मुख मंत्री इतना सम्वेदन शील इतना दैशत जदा इतना आतंकित हो किसी एक ऐसे वेक्पी से जिसको घर में रख रहा हो उनके पिता जी तो उस मुख मंत्री की बुद्धी पे तरस आता है य बुद्धी की उस में नेता की बुद्धी पे तरस आता है अब आप दूसरी सुनिए उन्हों ने मैं से कहा अब ये भी चलाईएगा टेप में नंद कुमार बगेल साहब ने कि तुम जो यूपी में ललू से बात करो अजय सिंग ललू जो प्रदेश अद्धियर्च है और जो कुर्मी समाज के लोग हैं उनको वो टिकट दें इसी तरह से ये पिलानिंग करो और तुम उनसे मिलो अब ललू का नाम जैसा है वो वैसे ही है एक दमी ललू है उससे मेरी छे बार बात हुई सुन लीजिए बहुत इंपर्टन चीज़ है ये इंट्रेस्टिंग है छे बार उससे बात हुई गदे से गदा शब्द कहूंगा पिर्देश अध्यक्ष है वो कांग्रेस का उसको मैंने पूरी चीज़ बताई तो कह रहा है कि मैं प्रियंका गांधी के साथ दोरे पे जा रहा हूं गाड़ी में हूं उसका पीए कह रहा है और मैं बात करता हूं पि तेरी पार्टी के हित की बात बताए उससे मिलने का तेरे पार्टाइम नहीं घंटा कांग्रेस रिवाइब करेगी तो प्रियंका के परस उठा जूती उठा कांग्रेस बल जाएगी इससे और यही चीज नंद कुमार बगेल साब के लिए कि मुखमंत्री के पिता मुखमंत्री को कोई सला देना चाहते हैं किसी इंपॉर्टेंट आदमी से मिलाना चाहते हैं उन भूपेज बगेल सहाब को टाइम नहीं है अब कितने दिन मुखमंत्री रहोगे तुम रमन सिंग भी 15 साल रहे थे जोती बसू भी 25 साल ही रहे थे अ इसका मैंने दो उधारण दिये, एक तो कांग्रेस के मुखमंतरी का, और एक कांग्रेस के उत्तर परदेश के अध्यश का, मैटर तो मेरे पास कापिल सिब्बल से रिलेटेट भी है, देश के बहुत बड़े वकील है ना, इसको भी चलाईएगा, मैं उनको मूर्ख मानता हू जब वो MP का चुनाओ लड़े दिल्ली में, तो बुला के मिठाई किला के रोज मिलते थे, इंटर्व्यू देते थे, उसके बाद मंतरी बने तो भी शहर मुलाकात होती थी, तस साल वो कापिलेट मंतरी रहे, मैं कभी उनके पास कोई काम से गया नहीं, कि मेरा ये काम कर दो तो कि हमें तुम्हाई दरुवत ही नहीं, मैं खुद सच्चम हूँ, ठीक, अब हम उनसे जो है कोई टॉपिक पे इंटर्व्यू करना चाहे रहे है, कांग्रेज के विवाद को लेके, तो वो कह रहे है कि मैं अभी किसी को इंटर्व्यू नहीं दे रहा हूँ, हमने कोई ब बढ़े पत्रकार होंगे, इनको आपने इंटर्व्यू दिया, मैं छोटा हूँ, प्रास्मिक्ता है तुम्हाई बदलती रहते हैं, जब तुम्हाई चुनावार लग रहे हैं, तुम हमें रोज इंटर्व्यू देते थे, रोज बुलाते थे, चलो छोडो, वो तो हम समझत इंटर्व्यू करना चाहे रहे हैं, वो जो गुरूप 23 बना था, कांग्रेस में, पुरा उधम मचाता, तो उनिया के खिलाफ, उन्हें करना चाहे रहे थे, आपकी बड़े नेता है, इनका कर लूँ, आप उन्होंने हमें टाइम नहीं दिया, तो नहीं दिया, तो तो उनक में दूभादा विशेचादी का रहे हैं, आप हम से बात कर रहे हैं, आप कहीं के थे, इंडिया का बहुत बड़ा वकील है, तो यह पत्रकार के स्वालों के जवाब जो है नहीं दे पा रहा है, जवाब तुझे सूझ नहीं रहे है, कि सवाल मेरे बहुत तेड़े हैं कहें इसे देश चलेगा भाई कैसे देश चलेगा इन्हें अपनी दुकान चलाना है देश से क्या ले रहना देना फिर नहीं तो ऐसे लोग जो है अब आगे आईए ऐसे लोग जो है बीजे पी आरेसे में भी हैं अब यह के साफिल और ले ल नहीं है नालाच नहीं है तिक दर नहीं है तो निर्भी सुन लिजे सर एक मिनट सिर्फ एक मिनट में दूंगा जवाब मिस्टर राम माधव और एसेस के बहुत बड़े नेता उनसे मेरी वन टूवन बात हुई फोन पे हुई बहुत अच्छे आदमी बहुत पाभिल आदमी उन्होंने बहुत रेस्पेक्टफुली वे में कहा इसाहिल जी मैं आपको इंटर्व्यू जरूर दूंगा आप मेरी कि इसी नंबर पे आप काल कर लीजिए वो भी वाट्सेप काल कीजिएगा तो मेरी जो है जो मैनेज करती है वो सब चीजे इंटर्व्यू का टाइम वाइं वो आपको बता दें ओके मैंने वाट्सेप काल किया काट के इसना सम्मानित आदमी जब खुद कह रहा है कि इसी प को बताती हूं मैंने वो वाट्सेप कर दिये पर उनको फोन किया मैडम मिल गए करें मिल गए मैं फार वाइड करती हूं तो लिए सार आज 11 महीने हो गए इन 11 महीनों में मैंने कम से कम 22 बार कांटेक्ट कर लिया भोत बड़े आदमी है यहां वाहँ बिजी इधर विजी खुद बिजी हैं, सिर्फ आप टेली फोन पे दस मिनेट का कन्वर्सेशन करा दो, उन्हीं कोश्चन पे, मैं दुछा कोश्चन पूछूंगा नहीं, जो ही नेटवास, वैसे तो मैं ऐसे आत्मी का इंटर्व्यू नहीं करता हूं, जो पहले कोश्चन मांगे, ठीक बात है, उन्होंने अगर मांग लिए, अब सुनिये, मैंने उनको कोश्चन क्या दिये, मैं यह चाहता हूं कि हिंदुस्तान जो है, हिंदुराज बने, पहला कोश्चन, इससे रिलेटेट पूछेंगे कि हिंदुराज की क्या परिकल्पना है, और कैसे बनेगा, और उसमें क्या करो होगी, दूजरा कोश्चन, राम मंदिर के बाद आब और कितने मंदिर बनेंगे, तीसरा कोश्चन, धारा तीन तो सत्तरों पैतित एह अटने के बाद, वहां क्या समीकरान बदले, और जो कश्मीरी पंडित जो है, विस्तापित हुए ते उनके लिए सरकार क्या कर रही है, समान नागरिक सहिता, अभी तक लागू नहीं हुई, सुनते रहिएगा, आप बहुत बड़े इंटरेस्टेट आत्मी हैं, इसलिए दे रहा हूं, समान नागरिक सहिता, अभी तक लागू क्यों नहीं हुई, तक कि परधान मंत्री जब पहली बार परधान मंत्री बने थे, उत गोश्वापत्र में समान नागरिक्ता भी थी और मुद्दे भी थे लेकिन परात्मिक्ताओं में समान नागरिक्ता सहिता पीछे चली गई परात्मिक्ता में थे 3 तलाग, 370, 35 ए और राब मंदिर मुद्दे और यह आए वो चलो सरकार का विशेश अदिकार होता है तो क् परात्मिक्ता जो है समान नागरिक्ता नहीं होना चाहिए इस तरह से मैंने आज सवाल बेचे और मेरा तो एक चीज इसमें और भी कहना है कि इसके पहले हमें मुस्लिम समाज से यह पूछाए अरे मुस्लिम समाज को हम कहरें मुस्लिम को मारिये गोली सवाल पूछे आज 11 मैंने हो गए कोई रिस्पांस नहीं आया इसका मैं